नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। देश की राजधानी दिल्ली में छह महीने बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। इस बीच भारतीय liberal party ने मंगलवार को घोषणा की कि वह दिल्ली विधानसभा के लिए दो हज़ार पच्चीस में होने वाले चुनाव में अपने उम्मीदवार उतारेगी। पार्टी ने सत्ता में आने पर ग्यारह सूत्रीय एजेंडा लागू करने का वादा किया, जिनमें भ्रष्टाचार रोधी आयोग की स्थापना शामिल है। बी एल पी ने मंगलवार को दिल्ली में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में दावा किया था कि उनकी पार्टी समाज के हाशिए पर जीवन जी रहे वर्गों की बेहतरी के लिए काम करेगी। भारतीय liberal party के अध्यक्ष मुनीश कुमार रायजादा ने मुफ्त बिजली और पानी की आपूर्ति के साथ साथ महिलाओं को मुफ्त डी टी सी पास और महिलाओं को प्रति माह पंद्रह सौ रुपये महीने मानदेय देने की घोषणा की है। रायजादा ने कहा कि सत्ता में आने के बाद हम एक भ्रष्टाचार रोधी आयोग बनाएंगे जो राष्ट्रीय राजधानी में भ्रष्टाचार को खत्म करेगा। मुनीश रायजादा शिकागो में aam aadmi party की अनिवासी भारतीयों के प्रकोष्ठ के पूर्व सह संयोजक थे। उन्हें नवंबर दो हज़ार पंद्रह में पार्टी विरोधी गतिविधियों के कारण पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से निलंबित कर दिया गया था। आपसे मोहभंग होने के बाद उन्होंने दो हज़ार उन्नीस में भारतीय liberal party नाम से खुद की पार्टी बनाई थी। दिल्ली विधानसभा की कुल सत्तर सीटों के लिए जनवरी फरवरी दो हज़ार पच्चीस में चुनाव होना है। इनमें बासठ विधायक aam aadmi party को, आठ विधायक बी जे पी के हैं। कांग्रेस के एक भी विधायक ना तो दो हज़ार पंद्रह में और ना ही दो हज़ार बीस दिल्ली विधानसभा चुनाव में जीत पाए थे। वर्तमान में दिल्ली में आप, बी जे पी और कांग्रेस मुख्य सियासी दलों में शामिल हैं। तीनों सियासी दल आगामी विधानसभा चुनाव बिना किसी गठबंधन के लड़ेंगे। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में आप कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा था, लेकिन चुनाव परिणाम आने के बाद दोनों तरफ से स्पष्ट कर दिया गया कि विधानसभा चुनाव गठबंधन के तहत नहीं लड़ेंगे। अब देखना यह होगा कि जिस तरह से नई पार्टी ने दिल्ली की राजनीति में एंट्री ली है, उसके बाद किस तरह से समीकरण बदलते हुए नजर आते हैं। क्या aam aadmi party की सीटें भी अब कटने की कगार यहां पर नजर आती है, या फिर भारतीय जनता पार्टी को नई पार्टी की एंट्री से करारा झटका लगता हुआ नजर आएगा? ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए S P N nine news.